नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंखना उन्यों प्रथी केस प्रोग्रेम में पर फिर आपका स्वागत है साथियों आज वो बात करेगे जिडे स्ट्रोनिया यानि आपके मूँ में स्लाइवा ना बनना यानि की मूं ने थोगणा बनना बनना जानिकी प्राई माउथ के रिष्ट एक भी रची जे जो आपकी जिन्सक्ट को घिराती है और जिनका मूह सुकता है। जिनका नक estás और लोग परिशान रहते हैं कि अगर किसी को होता है तो उसका मेंड़ा वाली प्रासेस गवरा जाते हैं उसका डाइडिशन गवरा जाता है और भाइस से परिशान रहता है हुमियोंबर्थी में साथियों कारगर दवाएं है आपके ड्राइमाउट को ठीक करने की यानि मुह जो सूपता है इची पकता है उसको ठीक करने की जो आपको सलाइवा को पुर्णा बनाने के लिए हेल्प करके आपको नॉनल कंडिशन में लिए हैं बताएंगे साथियों ऐ मुह का सुखना अंचि उस उसकी ब्राइम हो जोई को होता है सबसे बाश संक्राइए कि जब आप कर जो सलईवा बनता है क मुझां ऑबाएगा मुं अ ус साथियूं तुसा सिंटम होगे है जो आपको स्लाइवाबन विरहार उसको अपतार की तरह खीज सकती मां स्टीमिली होता है तीसा सिंटम साथ हूग और चौसा सिंटम साथ हूग सोर्थ हो गया एनी गले में खरास होना और मुझसे पत्पुआना अलगया सिंटम है तो किसी को दी जाती है वह कारन होता है, कई सारे मेडिकेशन्स होते हैं जो आपको छाते highest करते हैं scheduling हो जाती है गयाया इसके अलावा मेटावालिक हम आपको बताएंगे dry mouth या निजी रोस्टोमिया को खत्म करने की 10 कारगर हुम्योंपर्थिक दवाएं दवाएं बताने से पहले साथियों बता देना चाहते हैं कि यहां दवाएं आपकी जानकारी के लिए हैं साथियों बताते हैं आपको dry mouth को खत्म करने की 10 कारगर हुम्योंपर्थिक दवाएं साथियों सबसे इंपॉर्टेंट ज़ा जो हुम्योंपर्थि में dry mouth की आती है वह है ब्राइनिया अगर आपके dry mouth है आपका मुसूह राहे तो आप ब्राइनिया एलबा ले सकते हैं ब्राइनिया एलबा 30 पावर में दो दबूल दिन नकीन बाल ले ले आप देखेंगे कि आपका mouth मुँ और lips जो हुन dry है वहां वापस moisturize हो गए और आप comfortable महसूस करने लगे जो ब्राइनिया एलबा medicine है इसकी red line ही है dryness of all mucous membranes जो यह भी mucous membrane होती है कहीं विजो आपकी mucous membrane है उसकी redness उसमें रूखापन है सुखापन है तो आप ब्राइनिया ले सकते हैं ब्राइनिया के मरीश को गले में भी बहुत खरास और रूखापन रहता है यह दवा लेने से आपका मूँ भी जो सुखापने खत्म हो जाएगा और आपके जो गले में सुखापने वहां भी खत्म हो जाएगा पिर साथी में कि स्थिती आती है कि आपके पसीना बहुत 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 सूपता है अगर यहां स्थिती के आपके पसीना बहुत आता है स्वेट बहुत बहुत इल्चार्ज होता है और आपका मुह बहुत सूपता है अग्रिया इस्तिती वो तो इसको ठीक करनेगी उम्यों पैथी में कारगरता हुआ विरेटर्म ऐल्बम है अब विरेटर्म ऐल्बम थर्टी पावर में दो दो बूर्टिंग में तीन बाल ले यहाँ तब आपको लाव दे देगी और आपके परस्पाइरेशन को भी सीमित करेंगी और आपके ट्राइमाउट को कतब करके दोनों बातों का बलेंसिंग बढ़ा के आपको फिल फैटर देगी एक सिति साथी वा सकती है ट्राइमाउट केकंडिशन में क्या कम हो इतना सुप गया कि जुबान उपर तालू में चिपक गई जब आप सुबह उख्ते हैं तो आप यह कहते हैं साब हम सुबह उख्ते है तो हमाई तालू पर चिपकी हूई लगती है तो अगर ऐसी कंडिशन हो आपको या आपको ऐसा एसास हो तो इसको ठीट करने की हो में उपैथ यह बहुत कारगर दबाह है नक्स मॉस्काटा आप देखेंगे कि आपका जो इतना सुखा मुह है कि आपकी जुबान तक तालू से सुबाची पपचाती है वहाँ कैफियत खतम हो गई और आपका मौथ पुना उसमें सलाइवा बनने लगा और आपका पूरा फिजियोलोजी ठीक हो गई पर साथ यह स्थितारी आती है कि आपके ब्राइं माउट और आपके बहुत जलन हो रही है अलबर यहां स्थिति हो कि आपका जो टेस्ट पड़स है उन्हें बहुत जुशादा जलन हो रही है तो उसको ठीक करने के उन्हें पहुत का रंगा तबाह है vitamin plastic acid हो गई आपका मुद् शूख रहा है आपके लिफ्ट भी ट्रैक्ट हो रहे है अगर इतना जादा सुखा पनूँ कि आपको मुद् शूख रहे हैाई भी आ रही है आपके लिफ्ट भी क्राइब हग और आप कुछ भी खा रहे हैं तो बड़ा करवा लग रहा है नंकीन लग रहा है तो जाएस्किती है तो इसको ठीक करने के हुम्हे पेटी में दवा है और दवा का नाम है नेटरन्यूरतिका आप नेटरन्यूर वन येंपावर की तीन खुरां परफ़च मुनेट के फासले पर वीकली हफते में ले ले आप देखेंगे कि लिएस खतम हो गई आपका लिपस के ग्रैक खतम हो गए आपके मुँके छाले खतम हो गए और आपको जो करवापन लग राय खाने में वहां खत्म हो गया और आपको भीवन आसान हो गया फिर साथिवे कि स्थिती आपके माउट के बहुत जादा ट्राइनेस है कि शक्क्र अगर अगर यास सब्सक्रा परोक precaution भी आपके मुवें नहीं पिखालती है और आपके मुझ में बदबू रहती है और एक वाइब उने कोटिंग कंद होती है तो उसको धिक करने की मर्कूरियल परिनिस थर्टी पावद में आप दो दो भून ले सकते हैं अगर आपका मौथ बिल्कुल ड्राइ है इतना ड्राइ है कि उसमें शक्कर तक नहीं भून रही है तो यहाँ दबाब की ड्राइ परिनिस को लेकर अपने लाप राक करा सकते हैं यह किस्तिती आती है साथ ही उड़ा है मापकी कंडिशन में कि आपका सलाइवा बिल्कुल थूप जो है वहाँ बिल्कुल लार बिल्कुल सूप गई और लार इतनी गाड़ी ही हो गई ति उसको आप तार ऐसा खीश सकते बलब रोब्स की स्टिंग्स के फॉर्म में उसको आप खीश सकते तो अगर इतना आपके ठीक सलाइवा हो गया है सूखने के बार तो उसको ठीक करने के हुमियोपैथी में दबा काली पाइट्रोम है आप काली पाइट्रोम थाटी दो दो आप का जो वहाँ सलाइवा है वो नॉर्मल जैसा पहले कभी आपको उगवा करता था तब ऐसा वापस हो जाएगा काली पाइट्रोम में एक और खास बात होती है साथियों काली पाइट्रोम दवा का जो इस्टिक्स होती है जो थूख होता उसमें तीला पर होता है येलो इ और पॉल से बहुत प्लेडी मेरे अगर यह स्थिति है कि आपके बहुत ड्राइमाउथ है और आपकी गश्री तूबला पतला अगर यह स्थिति है को इन इस्थिति के पटने के दवाई और वहा है बैड़ा योड़ ग security और सब्सक्रश्रीर में तीन बार आप ले सकते है ल दवाव का ड्राइव माउथ हो टंग आपकी क्रैक हो और आपके जो है यहां जीरो स्टोर्या की कंडिशन हो इस इस्थिति में पर आटा नियुर आपकी टेक्ट उत्व चोईस है यहां दवाव की सिंटम में रिलीव टेक्ट आपको सुस्थ कर देगी एक इस्थिति आती चाहक ग्याय विल्कुल नहीं बन ता है और जो सलाइवा बन भी रहा है वहाँ सलाइवा भूत कम है और इतिनी आपकी गला सूभ गिया है कि आपको यहां पर कसावग मैसूस हो रहा है आपको बोनने में वे दिकर did twos तुत हो कि आहां अपको इस्ומ हमूड्ब केते को इस त तो ड्राय है आपको अपने गले पे कसाव लग रहा है और आपको बोलने तत में दिक्कत हो रही है तो बले डोना आपकी डगाउद चॉइस है यह आपकी समस्या हो खतम करके आपको ठीक करने में मदद करें एक इस्तिती आती साथिरों किसी के ड्राय माउथ है और उसकी जु अप हायोसाइमस थाटी दो तो बूर्दिन में तीन बाहत ले सकते हैं या खुद ले सकते हैं जिसको ड्राय माउथ हो तो जुबान बिलकुल ही सुग गई हो बोलने तक वह चिटकती है तो आपकी टर्ड़ों तो चोइस हायोसाइमस है हायोसाइमस के पिशिंट के नॉर्म जादा होता है अईसे मरीजों की टर्ड़ों तो चोइस हायोसाइमस है फिर साथी में कि स्थिति आती ड्राय माउथ के केस में कि आपका माउथ बहुत ट्राय हो रहा है और सुखा आप उठते हैं तो मुह में बगभूब खौत होती है मुह तो सुखा है यह और जो सुखा नाइजिन्स है आप पल्सेटला 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार उस कंडिशन में ले सकते हैं जब आपका सुबा उखते हो तो मुह बहुत सुखता हो मुह से बद्बू आती हो आपको प्यास बहुत कम लगती हो तो आपको इस समस्या को खत्म करने की दवा पल्सेटला है इसको आप 30 पावर में ले और अपने आपको ठीक करने में मदद करें एक किस्टिती आती है साथियों जब बच्चों में 12-13 साल पे हारगोनल जेल होता है उस समय उनका मुह सुखता है तो अगर यहां कंडिशन है कि जब प्यूबर्टी की एज बच्ची अटेन कर रहे हैं उस समय उनका ट्राय माउथ हो गया है तो उसको ठीक करने की हुमियोपर्थी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है औरम मिटालिकम आप औरम मिटालिकम थर्टी दो दो भून जिन में तीन बार उन बच्चीयों को दे सकती है जो अपने प्यूबर्टी की एज को अटेन कर रहे है और उस समय उनका मुह बहुत सूख रहा है इस दवा से उनका जो यहाँ ट्राक्फर्मेशन है बाडी का यहाँ भी स्मूध हो जाएगा उनका सलाहिवा का सिक्रीशन भी बढ़ जाएगा और लाइक वाइज उनका ड्राय माउथ भी खत हो जाएगा एक इस्टिती जो आप दोर पे देखी जाती है साथी वोजे, जो आपके ड्राइ माऊथ होता है तो Аौके मुहमें च्हाले आते साथे पड़य वर और से खावान, जृवर में तो अगर आपके ओड़त च्छाले आ रहे है और आपका मुह मुह सुपता है तो हुमियोपेथी में छाले खतम करने की और मूँ को ठीक करने की बहुत काज़र दवा है बोरेक्स आप बोरेक्स 30 पावन में दो दोगों दिन में 3 बार ले ले बोरेक्स ये वही है जिसको की हम लोग स्वागा कहते है हिंदी में एक जो कमपाउंड आता है जगा जगा मिलता है स्वागा तो वही बोरेक्स उसी की दवा है तो बोरेक्स मुँ के छाले भी सही करने की बहुत अच्छी दवा है और बोरेक्स आपके dry mouth को खतम करने में भी बहुत अथी दवा है अगर आपके उपर छालू का symptom है और आपके मुह में जलब और कर्मी आपको महसूस होती है तो आपका drug of the choice आपको ठीक करने की पोरेक्स है फिर साथियों एक स्थिती आ सकती है किसी को कि उसके dry mouth हो और मुह में इतनी ज्यादा जलब लटी हो कि उसको परफ का पानी चाहिए अगर यहाँ स्थिती आप में हो कि आपको इतना ज्यादा मुह में करम लग रहा है कि आपको परफ के पानी से अराम होता है परफ खाने से अराम होता है उस condition में dry mouth को ठीक करने की बहुत कारगर दभा है Allumine आप Allumine 30 दो दो बून दिन में तीन बार ले ले आपका जो dryness का एक्स्ट्रीम है और चलन का जो एक्स्ट्रीम है मुह में वह आप हतम हो जाएगा और आपका saliva secretion भी पढ़के यानि थोग का ज्यादा बनना शुरू हो जाएगा और आपका dry mouth यानि जीरो स्ट्रोमिया खग हो जाएगा फिर साथे में किस्ट्री आती है कि आपके जो मुह हैवा सूख गया है और जुबान जो है उसमें चुभन हो रही है जैसे बरईया के काटनी की चुभन होती इस तरह का stinging type आपके sensation पेन हो रहा है आपके टंग में और आपका मुह पूरा सुखा हुआ है तो उसको ठीक करने की हुमियों परती हो बहुत अच्छी दवा है एपिस मेलिफिका एपिस थार्टी पावर में दो दो बून दिन में तीर बाई हर वो मरीज ले सकता है जिसके मुह में जो है मुह सुखता हो जुबान में चुभन होती हो उसको प्यास लगभद बिलकुल नहीं लगती हो तो उसकी ट्रक आप दा चॉइस एपिस है एपिस अटिकेर याथी भी बहुत अच्छी दवा है यानि जो पित्ती उछलती है उसकी भी एपिस बहुत अच्छी दवा है लेकिन यहां जो बाद भी सहर्यावार राइमाउट है तो राइमाउट की भी एपिस बहुत अच्छी दवा है पिर साथ युए कि स्थिती आती है ड्राय माउथ का एक मतलब वर्ज सिनेरियों में शेक होता है कि मुँ इतना सूख जाता है कि मरीज अपनी जुबार तक बहार ने निकाल पाता है तो अगर यहां इस्थिती हो कि आप जुबार ने निकाल पारे हैं तो इसको ठीट करने के यह उन्हों पेटले बहुत कालगर दभा है लेकैसिस आप लेकैसिस वान यह कि तीन खुराग पच पच मिनिट के फासले पर भी क्ली ले सकते हैं आप देखेंगे कि आपका मुँ भी सही हो गया आपका ड्राय माउथ भी खतम हो गया और आप जो टंग प्रिट्यूड नही नहीं आप आ रही वहाँ भी नॉर्मल अपने कोर्स में आने लगी फिर साथी में किस्तिती आती है कि आप सुभा सुभा उठे और आपका मुँ बहुत सूखा हुआ है और आपको कुछ खा नहीं पा रहे आप सुभा नाश्टा नहीं कर पा रहे तो अगर ऐसी कंडिशन आ आप सुभा वर्यर्म दी खुराग पर्पर्शनेट के फास्सिये पर विक्ली ले सकते हैं अगर आपका मुँ रहे पर सुभा सुभा के वक्ता है आप नाश्टा नहीं कर पाते हैं आम चौट पे सुभा के मीठी चीजे खाना बहुत पसंद होता है नाना बिलकुल नहीं प इसमें बहुत पाए जाता है वह है diabetes, diabetes mellitus यानि blood sugar, इनका blood sugar होता है, diabetes होता है, उनका आप दोर पे देखा क्या मुह सुखता है, तो अगर यहाँ इस्तिती आप में है, यानि आपको यापके परिवार में किसी को diabetes है, blood sugar है, और उनका मुह सुख रहा है, तो इसको ठीक करने की इसमें बहुत का प्रतवा आस्निक अलबम है, आप आस्निक अलबम 30 दो दो बून दिन में 3 बार उस मरीज को दे सकते हैं, जिसको blood sugar यानि diabetes हो, उसका मुह सुखता हो, उसको थोड़ी थोड़ी देर पर प्यास लगती हो, एक बार साती हूं आपको बताना चाहेंगे, आस्न दिन में 3 बार लें, और वास्ताविक मैजिक देने, यह इस निगलेक्टिट ड्रग है, ड्याइबटीस के केस में, लेकिन हमने इसको अपने क्लेनिक पर बहुत इफेक्टिवली यूस करा है, तो अगर आपको थोड़ी थोड़ी देर पर प्यास लगती है, और आपका मुह सूखता है और आपको ब्लड शुगर है, तो आपको आपको आपकी ड्रग ऑफ दर चॉइस है, दो और दबाए है, पहली है यूरेनियम नाइट्रिकम और दूसरी है फॉस्फोरस, यूरेनियम नाइट्रिकम 30 पावर में दिन में 3 बार, और फॉस्फोरस वरियें की एक और यूरेनियम नाइट्रिकम में आपकी यूरेनियम में शुगर आ रही है, तो वो है डाइवेटीज के ठीक करने की बहुत कारगर दबाए, प्लस आपके ड्राय माउथ को खटब कर देगी, एक इस्तिति और साथियों आ सकती है कि आपका मुँ रात में जारा सुपता है, तो आप रात में लेटें तो मुँ बहुत सुपता है, तो अगर या इस्तिती है कि रात में जब आप लेटें हो तो आपका मुँ सुपता हो, तो इसको ठीक करने की होने परती में बहुत कारगर दबाए, कोकुलस, इंडिकस, आपको कुलस 200 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बार ले ले, जो आपको रात को मुँ सुपता हो, मुँ में बहुत कड़वा पन लगता है, वास्तिती से यहां को ठीक कर देगी और आपको सुस्त कर देगी, जैसा कि साथियों भी चर्चा हुई थी, सिम्टम्स में, कॉसे में, कि आपका जो ठीक के टुब है, उससे भी आ बार या प्लेंटेगों का मदर टीचर प्रिंटी डॉस्तू टूटाइक्स ले सकते हैं, आप देखेंगे कि अगर टूथ रिलेटेड तबू से आपके मुँ सुख राय हो रहा है, तो प्लेंटेगों बहुत अच्छी रवा है, वह आपके सलाइवा के सिक्रीशन को बढ़ तो अगर यहां यह टेविल इस्तिती आपके सामने हो, तो इसको ठीक करने की होमियोपैती में बहुत कारगर दवा है, साइक्ला में, आप साइक्ला में थर्टी दो दो बून दिन में तीन बार ले ले, आप देखेंगे कि जो आपके नंकीन टेस्ट वाला सलाइवा है, जो इस तीती आती यह साथी हो, कि जो आपके थूक बंदा है, सलाइवा बंदा है, उसको ठीक करने की हो बहुत अछी दवा इगनीशया अमारा है, आप इगनीशया थर्टी दो दो, बून दिन में तीन बार ले, यहां दवां आपके मूं में जो ठूक का खटा पन है उसको खत आपके ड्राइमाउप की समस्या को खतम करके आपको स्वस्प कर देगी फिर एक सिती आती साथियों जो आपका सलाइवा बन रहा है थूप बना मीठा है तो अगर थूप में बहुत जादा मीठापन है जो इरीटेबिल आपको लग रहा है तो उसकी जो सुटनेस है उसको खत अपनेवा खतम हो जाएगा आप talk पर गाम मिला कव लोग बच्चों की गुस्दे को कम करने की दवा के रूप में चच्ड़यपन को दूर करने की दवा के रूप में लेगते हैं लेकिंग यहां आपके शुट सलायवा को भी खतम करने में बहुत तारगर है यह साथियों को दवाय थी आपके ड्राय माउट एनीजी रूस्टोमिया को ठीक करने की इस वीडियो से साथ ही यही प्रयास करा है कि आपके कहीं जो आपके दिमाज में सवाल आते हैं आपके मर्स को लेकर उसमें कुछ सवालों का जवाब आपको मिल जाए है वीडियो उसी का मात्यम है अग आपके वाइबल सवालों का संतोष चरह किवाब देने में अत्यन प्रसंद्दा होगी अगर साथ हूं आपको यहां हमारा प्रयास पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा अपने चैनल को सब्सक्राइब आपने करा होगा और उसे सब्सक्राइब कराईएगा श करने के लिए पेशेश रखने के लिए बहुत बहुत थन्यवाद। कर दो तो दो प्रिजब झाय चैनल को दो सब्सक्राइब कर दो करें स्वाद। कर दो कर दो कर दो